झारखंड में जिस चुनावी मुद्दों के साथ हेमंत सोरेन साहब की सरकार आई थी, यानी कि झारखंड मुक्ति मोर्चा आया था, दूर दूर तक अपने ही बातों पर खरे नहीं उतरी। कहां है उनका 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति? लागू भी तो क्या किया, 60-40 नियोजन नीति। अरे झूठी और गोबर वाली नीति है ये तो। दूर दूर तक इससे हमारी झारखंड झारखंडियों का विकास कुछ नहीं हुआ। देखा जाए तो अभी रिजल्ट आया जैसे जेई का, उसमें दूर दूर तक आदिवासी आदिवासी मूलवासी झारखंड मूल के नहीं है, सब और सब बाहरी लोग बसे हुए हैं। देखा जाए तो झारखंड मुक्ति मोर्चा अपने ही बातों पर अमल नहीं है, अपने ही अपने ही अपने ही वचनों पर कुछ भी चीज धरातल पर नहीं लागू कर पाई। इससे क्या हम उम्मीद कर सकते हैं, कैसा विकास का उम्मीद कर सकते हैं? कुछ उम्मीद नहीं कर सकते। केवल और केवल ये ठगबाज की पार्टी है, केवल और केवल लूट सपोर्ट की पार्टी है, केवल और केवल बैनर पोस्टर की पार्टी है, जो केवल अपने आप को नाम चमका के रखना चाहती है, आदिवासी मूलवासी का कोई विकास नहीं करना चाहती है। सबसे बड़ी बात तो यहाँ पर जब आपने हेमंत सोरेन साहब और माननीय शिबू सोरेन साहब 2019 में हेमंत माननीय शिबू सोरेन साहब ने कहा था कि हमारे पार्टी का वोट दीजिएगा, ए जनता, ए आदिवासी। जब चुनाव का वक्त आता है आदिवासी का एकदम एकदम बहुत प्यार से बात करने लगते हैं। आपने खूब बोला था, ए प्यारे प्यारे आदिवासी हमें वोट दीजिए, हम 1932 खतियान लागू करेंगे। आज शिबू सोरेन साहब चुप। जब चुनाव का बात आए शिबू सोरेन साहब बोलते हैं, जब चुनाव का बात नहीं हो ऐसे समय में शिबू सोरेन साहब कुछ बोलते ही नहीं है। अभी झारखंड में इतनी स्थिति स्थिति खराब है, शिबू सोरेन साहब कुछ नहीं बोल रहे हैं। तो शिबू सोरेन साहब कब बोलिएगा? हम आदिवासी है तो खत्म हो गए, केवल और केवल आप ही की पार्टी और आप ही का परिवार जिंदा है, हम आदिवासी तो खत्म हो चुके हैं। और यहाँ पर झारखंड की झारखंड के आदिवासी मूलवासी एकदम त्रस्त हो चुके हैं। सभी साथियों को सभी साथियों के झारखंडी जोहार। आज जिस प्रकार से झारखंड की दुर्दशा देख रहे हैं, मैंने दुर्दशा का इसलिए मैंने कहा कि यहाँ पर दिशा तो दिख ही नहीं रही है, उत्थान तो दिख ही नहीं रही है, तो दुर्दशा जरूर दिखाई दे रही है। और इसका पूरा पूरी श्रेय यहाँ की मौजूदा हेमंत सोरेन साहब को सबसे पहले जाता है, तत्पश्चात श्री चंपाई सोरेन जी को जाता है और झारखंड मुक्ति मोर्चा को पूरा पूरी क्रेडिट जाता है। क्योंकि ये 2019 के समय में झारखंड मुक्ति मोर्चा ने दहाड़ दहाड़ कर कहा था, हमारी पार्टी आएगी 2019 की चुनाव में जीतेगी तो हम सबसे पहले यहां पर 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति लागू करेंगे। साथ ही साथ में यहाँ के जितने भी आदिवासी मूलवासी पढ़े लिखे बच्चे हैं, इन लोगों को रोजगार से जोड़ेंगे। अर्थात यहाँ पर रोजगार के भरमार होगी, यहाँ पर बाढ़ आ जाएगी। इन्होंने तो इतनी उत्सुकता में कह दी थी कि हर साल 2 लाख नौकरियां दिया जाएगा, मगर अभी देखा जाए तो दूर दूर तक कहीं नहीं दिख रहा है यहाँ पर।
ऐसा स्थिति बना दिया है कि इसी झारखंड में यहाँ के पढ़े लिखे बच्चे लोग आए दिन सड़क पर उतरना पड़ रहा है। बड़ी मुश्किल से, बहुत मुश्किल से इन लोगों ने जैसे सीजीएल परीक्षा को कंडक्ट किया, आयोजित किया, जिसमें रिजल्ट, उसमें भी क्या रिजल्ट, रिजल्ट तो दूर की बात, परीक्षा देते देते बच्चे लोगों को पता चल गया कि यहां पर पेपर लीक हो गया और बच्चे लोगों के आंदोलन के बाद ही इस परीक्षा को रद्द किया गया और अभी तक उस परीक्षा का धांधली को अभी तक उजागर तक नहीं कर पाई है। देखा जाए तो वास्तविकता में ये झारखंड में झारखंड मुक्ति मोर्चा चाहती है कि यहाँ के बच्चे लोग बेरोजगार रहे, ये लोग नो, रो, रो, नौकरी रोजगार से नहीं जुड़े, यहाँ के जनमानस केवल और केवल इन पार्टी को केवल वोट देते रहे। जो इस वक्त शिबू सोरेन साहब, जिन्हें गुरुजी से के नाम से हम लोग जानते हैं, केवल और केवल इनका परिवार फल फूलता रहे, केवल और केवल इनके परिवार लोग ही समृद्धि का जीवन जिए, यहाँ के आदिवासी लोग कुछ नहीं करें। अभी तो हेमंत सोरेन साहब जेल के सलाखों के पीछे हैं। जाने से पहले जब रोजगार की बात हुई थी, उन्होंने कहा था कि बच्चे लोग, तुम लोग मुर्गी पालो, अंडा पा, अंडा अंडा बेचो, सुअर पालो, यहां तक कि इनसे भी इतना में भी इनका दिल नहीं भरा था। तो उन्होंने तो जब भोगनाडीह, जो हमारे वीर सिद्धू मुर्मू कानू मुर्मू का घर है, हमारे संथाल हुल के महानायक है, उनके वंशज मंडल मुर्मू ने उनसे हेमंत सोरेन साहब से नौकरी रोजगार की मांग की थी। तो, तो यही हेमंत सोरेन साहब ने कहा था, अरे नौकरी रोजगार का बहुत दिक्कत है, पोस्टिंग होगा, ये होगा, वो होगा, तुम कहां करोगे, तुम मोटर दुकान खोलो, मतलब मोटर गैरेज खोलो। तो सोचिए हमारे हेमंत सोरेन साहब, जो शिबू सोरेन जिनको गुरुजी बोलते हैं, उनके पुत्र ने हमारे वीर सिद्धू मुर्मू कानू मुर्मू के वंशज को बोला कि मोटर दुकान खोलो, मोटर गैरेज खोलो। ये कैसे, ये कैसे झारखंड मुक्ति मोर्चा की सरकार है? इसी से ज्यादा सोचिए, जब हमारे झारखंड को, झारखंड के लिए लड़ने मिटने वाले, <clears throat> लड़ने मिटने के लिए वाले लोगों को, वीर महिन, वीर महानायक के परिवार लोग को ऐसा बोला जा रहा है, तो आम आदमी क्या करेंगे? ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण की बात है। यहाँ पर इस वक्त सबसे पहले देखा जाए तो यहाँ पर जितने भी यहाँ पर बच्चे लोग हैं, झारखंड झारखंड मूल के लोग, ये लोग बेरोजगार बे, बेरोजगार है और इन लोगों का बेरोजगारी को दूर करने के लिए, झारखंड का उत्थान करने के लिए अभी का मौजूदा सरकार के पास कोई रास्ता नहीं है और केवल और केवल ये लोग ठगने का काम कर रही है। और इस वक्त जो झारखंड मुक्ति मोर्चा है किसी भी रूप में नहीं दिख पा रही है यहाँ पर आदिवासी और मूलवासी लोग के दिल का धड़कन दूर दूर तक नहीं है। ये ये केवल और केवल ठगबाज की पार्टी बनी हुई है, केवल और केवल लूट सपोर्ट की पार्टी बनी हुई है, केवल और केवल ये लोग बैनर पोस्टर पर ही दिख रहे हैं। यहाँ पर झारखंडी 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 जनमानस की मांग है कि यहाँ पर स्थानीय नीति, सही स्थानीय नीति बने, लगातार मांग लगातार मांग करें, इन्होंने बना करके भी दिया। कुछ समय पहले तो साठ चालीस नियोजन नीति बनाई, उसमें भी क्या साठ चालीस तो छोड़िए, ये लोग तो आधा से ज्यादा जो भी अभी नियुक्तियां नियुक्तियों की रिजल्ट भी आ रही थी उसमें से देखा जाए तो आधा से ज्यादा नौकरी तो बाहरी लोग ले रहे हैं। तो ये कैसा नियोजन नीति इन्होंने बनाया जिसमें अपना ही इन्होंने अपना ही जो इन लोगों का जो ये जो बना था नीति सिद्धांत और ये लोग इनके द्वारा जो, जो बनाया गया था उसी चीज में ये लोग खुद खड़े नहीं उतर पा रहे हैं। तो कितनी दुर्भाग्यपूर्ण की बात है। अभी का बात यह है कि जब तक अगर यहाँ पे सही स्थानीय नीति नहीं बनती है तो यहाँ के आदिवासी मूलवासी लोग कभी मुख्य धारा से नहीं जुड़ पाएंगे। और साथ ही साथ में यहाँ की जो आदिवासी लोग की शुरू से मांग रही है संथाली को झारखंड में प्रथम राजभाषा का दर्जा, वो यदि नहीं मिल पाएगा तो आदिवासी कैसे पढ़ेंगे, कैसे अपने नई जमाने के साथ जुड़ पाएंगे। और साथ ही साथ में यही झारखंड में लगातार लोग आदिवासी की मांग रही है सरना धर्म कोड को संथाली सरना धर्म कोड को का मान्यता मिला, पर ये हेमंत सोरेन के साहब ने कभी इस विषय पर कभी बोला ही नहीं, कुछ करते ही नहीं है। एक बार इन्होंने दो हजार बीस में इन्होंने केंद्र सरकार को भेजा इस सरना धर्म के लिए, वो भी बिना किसी राज्यपाल का स्वीकृति के। तो कितनी दुर्-, दुर्भाग्यपूर्ण की बात है, इस झारखंड में यहाँ के आदिवासी ही भूखमरी का जिंदगी जी रहे हैं। तो खासतौर पर देखा जाए तो इस झारखंड में युवाओं को रोजगार मिलना चाहिए, इस चीज की प्राथमिकता होनी चाहिए, पर ये मौजूदा सरकार कभी इस विषय पर सोची ही नहीं। तो इसी सब को लेकर के आज अभी आदिवासियों को जागना होगा, आदिवासी मूलवासी को सोच विचार करना होगा कि कैसे हमारा उत्थान हो, ना कि इन्हीं नेताओं के चक्कर में पीछे पचलगू रह करके हम अपने आप को नर्क के नर्क के दरवाजा पर ढकेल करके पहुंचा दें। और हम आदिवासियों की जो आदिवासियों की हमारी जो पहचान है, भाषा, संस्कृति, परंपरा, ये भी खत्म हो जाए। यहाँ के लोग, बच्चे लोग जो पढ़े लिखे I A B A M A B Ed किए हुए बच्चे लोग, ये भी जिंदा सड़ जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। यहाँ पर जरूर, यहाँ पर वैकल्पिक के तौर पर जरूर जरूर कुछ सोचना ही चाहिए यहाँ पर। तो इसमें ज्यादा मैं क्या बोलूंगा, मैं इसी सब बात को करके अपने बात को यहीं पर समाप्त कर रहा हूँ। मेरा नाम अमर मरांडी है।